Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक यूनिक सा स्लीव डिज़ाइन। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने मेज़रमेंट के हिसाब से सिंपल स्लीव की कटिंग कर लीजिए। तो देखिए, मैंने यहाँ अपनी स्लीव की लंबाई रखी है बारह इंच और चौड़ाई रखी है मैंने आठ इंच। आप अपने मेज़रमेंट के हिसाब से रख लेंगे। नीचे के साइड का मेज़रमेंट है छः इंच। यहाँ से चार इंच का मैंने डाउन रखा है। तो स्लीव में डिज़ाइन बनाने के लिए हमने ये कॉन्ट्रास्ट कलर में कपड़ा लिया है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई मैंने रखी है तीन इंच। अब हम एक सिंगल पीस उठाएंगे और इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे। एक बार हम इसको और फोल्ड कर लेंगे और फिर से एक बार और फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से हमने इसको तीन बार फोल्ड कर लिया है। अब हम इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद अब हम एक्स्ट्रा धागे और कपड़े की कटिंग कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हम बाकी पीस को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, बाकी पीस को भी हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम ये अलग सा कपड़ा लेंगे, जिसकी चौड़ाई हमने रखी है एक इंच और लंबाई स्लीव के बराबर ही रहेगा। ये देखिए, इस तरीके से अब हम सिलाई लगाते जाएंगे। जो हमने डिज़ाइन बनाया था उसको इस तरीके से नीचे रखेंगे पट्टी के और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सेम इसी तरीके से बाकी डिज़ाइन को भी नीचे रखते जाएंगे, एक के नीचे एक, और इसके ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से पूरे पट्टी पर हमें डिज़ाइन को रखकर अटैच कर लेना है। ये देखिए, एक साइड कंप्लीट करने के बाद अब हम पट्टी के दूसरे साइड भी सेम इसी तरीके से डिज़ाइन को नीचे रखते हुए अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, पट्टी के दोनों साइड हमने डिज़ाइन को अटैच कर दिया है। ध्यान से देखिए, हमने सभी डिज़ाइन का डायरेक्शन एक ही साइड रखा है। अब हम स्लीव को लेंगे और स्लीव के सेंटर पर कट लगा लेंगे। ये देखिए, आर्म होल के साइड भी इस तरीके से कट लगा लेंगे। उसके बाद इसको ओपन करके डिज़ाइन को इसके सेंटर पर रख लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से बिल्कुल हमारी ये डिज़ाइन सेंटर पर होनी चाहिए। अच्छे से सेट करने के बाद अब हम इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, यहाँ तक सिलाई लगाने के बाद अब हम कपड़े को घुमाते हुए इसके दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से सिलाई कंप्लीट करने के बाद अब हम एक्स्ट्रा धागे और कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अब हम इसके मोहरी साइड लगाने के लिए दो इंच चौड़ा कपड़ा लेंगे और उसको इस तरीके से बीच से फोल्ड करके इसके किनारे पर अटैच कर देंगे।
अगर आप चाहें तो यहाँ कोई भी सुंदर सा लेस लगा सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ तक सिलाई कंप्लीट करने के बाद इस तरीके से कपड़े के ऊपर हम एक बार नाखून से प्रेस कर देंगे और कपड़े को हल्का सा अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से पूरे स्लीव में हम सिलाई लगा लेंगे और एक्स्ट्रा धागे और कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अब इसके नीचे साइड हम एक और डिज़ाइन अटैच करेंगे। तो उसके लिए हमने ये चौड़ा सा कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। ये देखिए, इसको इस तरीके से हाफ हाफ इंच का गैप रखते हुए हम इसमें चुन्नट बनाते जाएंगे। ये देखिए, सेम इसी तरीके से पूरे पट्टी पर हम चुन्नट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने इस तरीके से चुन्नट बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको इस तरीके से रखेंगे और स्लीव को इस तरीके से इसके ऊपर रखते हुए इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, यहाँ तक सिलाई कंप्लीट करने के बाद अब हम एक्स्ट्रा धागे और कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ तक सिलाई कंप्लीट करने के बाद हमारा यह डिज़ाइन कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब हम इसमें फाइनल टच देंगे, तो उसके लिए इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे। ये देखिए, सेम इसी तरीके से आपको भी डिज़ाइन को फोल्ड कर लेना है। अब हम इसके पॉइंट पर सुई धागे की मदद से मोती अटैच कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से हम मोती को लगाते जाएंगे और कम से कम दो से तीन बार हम इसको अच्छे से टाक करके पीछे लॉक कर देंगे। ये देखिए, अच्छे से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसमें पीछे लॉक कर देंगे। ये देखिए, दो से तीन बार हम इसको घुमा लेंगे और धागे की कटिंग कर लेंगे। तो इसी तरीके से सेम मेथड यूज़ करते हुए हम पूरे डिज़ाइन को फोल्ड करते जाएंगे और इसके पॉइंट पर मोती लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, मोती लगाने के बाद हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरीके का दिखेगा। तो यह हमारा फाइनल लुक है। तो फ्रेंड्स, आज का यह डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरीके की नई नई डिज़ाइन सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।